नमस्कार किसाद दोस्तों मैं हरी सियादो स्वागत करता हूं मेरी यूटुब चैनल पर मेरे सभी किसाद दोस्तों का आज हम गाउं जखराना पर जो की जखराना ब्रीड के लिए ही फेमस है, हमारी पूरी टीम है हमारे साथ पर, काफी महनत और मसकत के बाद हम यहां पहुचे हैं, हम अमिलाल यादो जी के पास में हैं, जो जखराना ब्रीड का पालन कर रहे हैं, हमारे साथ डॉक्टर सुगन जखराना ब्रीड का पतन कैसे हुआ, क्या कारण था, इन सारी चीजों के बारे में जानने की कोसिस करेंगे, तो जो यहां के ग्राम निवासी हैं, जो इस ब्रीड का पालन करते हैं, इन से जानकारी जुटाएंगे, तो वीडियो के लास्त तक जरूर बने रहे हैं, चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दवाले, हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अमिलाल यादो जी, सर अब कितने सालों से बकरी पालन कर रहे हैं, मां एक याशी साल के बाजी हो गए हैं, और एक याशी साल के उमर में माल लीज पैंशेट साल बकरी चराते हो गए, एक बहुत बड़ा लंबा अनवो इनके जिन्दगी का रहा, तो बावजी ये बताओ बामें, ये जो बकरी है, ये अब जो हम जखराना को जहां तक हमने पड़ा, जहां तक हमने समझा, वो मुझे नजर नहीं आ रही है, कम होती गही सम कारण रहा, कम हो समय को कारण ही होगो, एक तो पहले वाली खुराक नहीं रही है, पहले वाली खुराक नहीं रही है, ये पहला कारण रहा मेरे किसान दोस्तों, दूसरा क्यारण क्या रहा, दूसरा कारण ही होगो, इन नया छोक रहेगा जो बकरा ठाक ना, अलग नसल का छ हो पाई तो इसका जो रिजल्ट है अब लुप्ट सा होता हुआ हम आपको दिखा रहा हूंगे जो जख्राना ब्रीड अपने ब्रीड के लिए जाने जाती है आज मैं इस बच्ची को पकड़ता हूं देखें ये बच्ची रेशें ये छोटी सी बच्ची है इन्होंने छोटी में इसको फ्रेग्नट रिए और ये देखिए जान तक मैं बताता हूं यह दान्त कर चुकिए दो दान्त किया रहा वी दही है दो दान्त करच च जोडोगले कि個 अगयरसर है ये देखि दो दान एकूंपलीट तो इस तरह नहीं दो दान्त की जब बच्ची का वेट गेंग हां मैं यह कह रहे हैं कि इन्हों ने यह कहा कि जब वह बक्री की उमर दो साल की हो जाए तो यहां आ जाएगी इसने जैसे दो किलो एक टाइम का अब एरिया वाइज एक डिफरेंस आता है मेरे किसान दोस्तों कहीं अलग दूद यह बता देते हैं कहीं दूद का वह कैलकुलेट करके बताता है राजस्तान के कुछ हिस्चों में दोनों टाइम का दूद कैलकुलेट करके बता जाता है लेकिन जखनाना जो जानी जाती है अपनी मिलक कपेस्टी के लिए अपनी हाइट के लिए वह बाते हमें नजर नहीं आई क्यूंकि कम या कहीं ने कहीं रहती गई और किसानों की हमारे साथ जो जूड़े हैं 80 साल के बुजरक बावजी अमिलाल जी यादव 15 साल के उमर से इन्होंने बकरी पालन शुरू किया 65 साल तक इन्होंने बकरी का रखा बावजी जो आपने पहले बकरी रखी थी और आज की जो बकरी है क्या उसमें दिन रात का फरक नहीं है फर यह संदेश देना चाहूंगा मेरे वीवर्स को इस जखराना ब्रीड को दिल से पाले दिल से अपनाए किसान अपनाए या हम चाते हैं कि जखराना रहे उसका वजूद रहे तो हम को कोशिस करनी पड़ेगी मेरे किसान दोस्तों प्रयास हमें करना पड़ेगा और वो यह जिला अलवर का यह बहरोड तसिल और बहरोल तसिल से 12 से 15 किलोमेटर की दूर पर गाउं आता जखराना और इस जखराना गाउं के नाम पर ही इस ब्रीड का नाम पड़ा जखराना अपनी मजबूत कद काठी के लिए जानी जाती है ब्लेक कलर इस ब्रीड के क्या नेचर है क्या इसके सिस्टम है मैं आपको बताऊंगा जो रहा कि जखराना को लोग लाइक क्यों नहीं कर रहे हैं वजे क्या रही एक बहुत अच्छी मिलक कपेष्टी की दूद नहरु जी प्रधानमंत्री के समय में इनोंने विनिंग लिया हुए साथ लिटर दूद का अवार्ड मिला है बहु जी आपको साथ किलो दूद का अवार्ड आपको मिला कितने साल पहले मिला अच्छा और जब मैं बहादरपूर चिकानी लेगो थो बहादरपूर चिकानी ये लेके गए थे नहरु जी के टैम में प्रधानमंत्री थे नहरु जी आये थे नासर दोनों प्रधानमंत्रिया थे किसानों का एक समयलन था ब्रीड के उपर हो रहा था तब इस जखराना ब्रीड के इस किसान ने जो आज हमारे पास मोजुद हैं हमें ये बड़ा सोभाग्य है हमें इनके चरण चुने का आशिरवाद मिला उद्रीया रिकोर्ड ने बनाया लेकिन इतनी अची बरीड होने के बाजुद इतनी मजबूत कड कठी होने के बहुद भी इस बरीड को कम करते गए लोग यह जहां आपने 80 साल है तो आपके ये बाड़े में कम से कम आज मुझे लगना था कि सो बकरी मोजिद होती लेकिन यहां आज बकरी केवल 15 से दसी नहीं नजर आई तो कहीं न कहीं ये दर्द है आप मानते हूं इस बात को जमाना बदल गया जब रोई चरब बनना रही जंगल नहीं रहे और पिर जब तो पालार जाड बहुत बहर रहा करता ही चीच है कि जमाना परतावागो बस पानी तो ज़्यादा खुराप आगी खुराग ना मिली तब समय के साथ बदलाव आता गया शहरीकरन गाउं का जो है वो नदारद होता रहा शीड नदारद होता रहा और उसकी जो कमी है वो हमें इस ब्रीड पे देखने को मिली तो ये बहुत बड़ा खाम्याजा जखराना ब्रीड को भुगतना पड़ा ये हमारी गलती रही हो या कुछ भी रहो लेकिन मैं अपने वीवर्स को ये कहना दोस्तों को प्रियास करना होगा सही बाद है ये हमारी एक दरोवर है अगर हम इस दरोवर को संजो के नहीं रख पाई तो आने वाला समय हमें इसके लिए कभी माफ नहीं करेगा तो मैं इन्हीं आसाओं के साथ नई कलेक्शन पे बढ़ रहा हूं जखराना ब्रीड पे इस ब्रीडिंग का तो ये जखराना का ही क्रॉस ब्रीड है आप देखेंगे कि जो दूसरा ब्रीडर इन्होंनों क्यों किया एक ये बहुत अच्छा एक्जामपल है जो इसके हना डिप्रीसियेशन का मतलब इसके गिराओ का इस ब्रीड के और कुछ यहां पर भी बकरियां मतलब अगर हम देखें तो यहां पर हमें जो देखने मिला वो लुप्त की कागार पर है जखराना और जो में फेक्टर था वो इनका खाने का उनका सीड का उनका फीड का और जगह ना होने की वज़े से जो जखराना है वो लगातार गिरती चली गई पाला ने इसका घड़ गया और आज ये लुप्त होने की कागार पर है तो दोस्तों आप इस बात का जरूर ध्यान रखें कि जिस भी ब्रीड पर आप काम कर रहे हैं चाहे वो सिरोही हो चाहे वो सोजत हो चाहे वो आपकी लोकल में पाई जाने वाली नसल हो उस पर आपको विशेश तोर पर हना एक कि रिसर्च आपको कंप्लीट तोर पर रखना है अना ताकि हम से कोई पालन के दौरान गलती ना हो और हमारे यहां पर जो ब्रीड है वो बरकरार रहे ताकि हमको इसका ब्रीडिंग परसेंटेज फीडिंग परसेंटेज और पर जो प्रोड़क्शन रेट है वो बहुत आसा करता हूं यह जो हमारी जानकारी थे आपको पसंद आई होगी पसंद आई तो इसे लाइक जरू करें जादा जादा किसा अंदोस्तिता किसे सेर जरू करें थैंक यू थैंक यू वरी मैं